वो दिन अब दूर नहीं जब आप खुद की डाक विभाग की फ्रेंचाइजी ले सकते हैं। जी हां, आपने सही सुना। इसे कैसे और कहां खोल सकते हैं? बिहार वालों के लिए एक बड़ी खबर है। अगर आप बेरोजगार हैं तो आपके लिए डाक विभाग के साथ मिलकर कमाई करने का अच्छा अवसर है। डाक विभाग ने पोस्ट ऑफिस की फ्रेंचाइजी देने की नई स्कीम लॉन्च की है। इसके लिए आपको केवल पांच हजार रुपए सिक्योरिटी डिपॉजिट करनी होगी। फ्रेंचाइजी लेने के लिए इंडिया पोस्ट ने न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता आठवीं पास रखी है। फ्रेंचाइजी लेने वाले व्यक्ति की उम्र कम से कम अट्ठारह साल होनी चाहिए। जानिए कौन कैसे ले सकता है फ्रेंचाइजी। कोई भी व्यक्ति, संस्थान, संगठन, कॉर्नर शॉप, पान वाले या किराने वाले, स्टेशनरी दुकान, छोटे दुकानदार आदि पोस्ट ऑफिस की फ्रेंचाइजी ले सकते हैं। इसके लिए फॉर्म सबमिट करना होता है। चयनित लोगों को डिपार्टमेंट के साथ करार करना होगा। फ्रेंचाइजी लेने वालों का चयन संबंधित डिविजनल हेड द्वारा किया जाता है, जो आवेदन मिलने के चौदह दिन के अंदर ए एस पी या एस डी आई की रिपोर्ट पर आधारित होता है। ये जान लेना जरूरी है कि फ्रेंचाइजी खोलने की अनुमति ऐसी ग्रामीण पंचायतों में नहीं मिलती है जहां पंचायत संचार सेवा योजना स्कीम के तहत पंचायत संचार सेवा केंद्र मौजूद है। फ्रेंचाइजी लेने के लिए न्यूनतम सिक्योरिटी डिपॉजिट पांच हजार रुपए है। सिक्योरिटी डिपॉजिट एन एस सी के फॉर्म में लिया जाता है। स्टैम्प और stationery, register articles, speed post articles, money order की बुकिंग, हालांकि सौ रुपए से कम के मनी ऑर्डर बुक नहीं होता है। डाक जीवन बीमा के लिए एजेंट की तरह काम करेगा। साथ ही इससे जुड़ी आफ्टर सेल सर्विस जैसे प्रीमियम का जमा भी करवाया जाएगा। फ्रेंचाइजी की कमाई उनके द्वारा दी जाने वाली पोस्टल सर्विसेज पर मिलने वाले कमीशन के द्वारा होता है। यह कमीशन समझौता में तय होता है। वही खबर के मुताबिक रजिस्टर्ड आर्टिकल्स की बुकिंग पर तीन रुपए, स्पीड पोस्ट आर्टिकल की बुकिंग पर पांच रुपए और सौ से बीस रुपए के मनी ऑर्डर की बुकिंग पर साढ़े तीन रुपए और दो सौ रुपए से अधिक के मनी ऑर्डर पर पांच रुपए। हर महीने रजिस्ट्री और स्पीड पोस्ट के एक हजार से अधिक आर्टिकल्स की बुकिंग पर बीस फीसदी कमीशन होता है।